हेलो फेंट्स आप सभी का हमारे यूटूब चनल पर स्वागत हैं दोस्तों सबसे पहले तो आपको और आपके परिवार को हमारे यूटूब चनल की तरफ से दिवाली की डेहर सारी सुबकाम नाए हैपी दिवाली दोस्तों आज की ये वीडियो में लेकर आया हूं कोशन अं अंसर दिया है तो सबसे पहले जो कमेंट की है वह की है अमिस शिरोही ने यह पूछते हैं कि सर कोई कहता है कि इंजक्शन मोल्डिंग मसीन की तीन यूनिट होती है और कोई कहता है कि दो यूनिट होती है आप बताईए इंजक्शन मोल्डिंग मसीन की कितनी यूनिट होती तो बढ़ी जो कहते हैं कि 3 unit होती है वो भी सही है जो यह कहते हैं कि injection molding machine की 2 unit होती है वो भी सही है अब आप समझी लीजिए कैसे देखिए जो company की और से कहा जाता है जो rule regulation में है वो होती है दो unit एक तो होती है injection unit और दूषरी होती है clamping unit लेकिन जो थर्ड यूनिट है मॉल्ड यूनिट वो हम अपनी तरफ से जोड देते हैं और जो हम अपनी तरफ से जोड देते हैं वो भी कोई गल्त नहीं है तो आप कह सकते हो कि इंजक्शन मॉल्डिंग मशीन में दो यूनिट होती है लेकिन तीसरी यूनिट जो मॉल्ड यूनिट है व तो दोस्त इसके लिए मैंने वीडियो बनाई हुई है आप मेरी प्लेइलिस्ट में जाकर पार्ट उनंचस को देख सकते हो वहाँ पर आपको सब कुछ पता चल जाएगा मैंने वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा और इसका मैं पार्ट है इसका उनंचस प्ले लिस्ट में जाकर आप पार्ट उनंचस की वीडियो देख सकते हो उसमें मैंने फूल एक्स्प्लेंग किया हुआ है लिए चलते में नेक्स्ट कोशन की और और यह पूचा है परनव जखेते ने दोस्त अगर यह नाम मुझसे गलत ल मॉल्डिंग के उपर ही बेस है आप जाकर यह दोनों वीडियो देख सकते हो तो चलते है अपने नेक्स्ट कोशन की और और यह पूचा है मुझसेंसर हुसेन रियल में यह कोई कोशन नहीं पूचा यह कुछ कहना चाहते हैं यह कहते हैं भाई हिंदी ज़रा कम उर्दू व पर कैसे आता है तो भाई इसक्रू फॉरवर्ड मोटर के द्वारा दा है और जो इंजक्शन यूनिट है वह है डोलिक आता है हुझ अपन्स के दोयारा फोरवर्ड होता है चली इस बिड़े नेक्स्ट वसन की और यह पूचा है निरज कुमार ने यह पूचते हैं कि से कि बाइ इसके बार इसका हो सकते हैं भाउ तो इसके मोल्ड kा तैंपरेचर इंपरेचर कम हजादा हो ना बैरल का तैंपरेचर कम हícia जादा हो ना इंज adviser का उना इंजेक्शन इस पीड का कम श्यादा ऊना तो तो यह कोई एक बात पर डी पैंड नहीं करता कि कारन किहा हुसकता है इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं आप को ठीज्टों क्या हुगा या फिर पाइज में देखना हो गाई जो आप के 5-15 खराब आए उन्हें ईक्ना हो कि कमी क्या है शिंग आ जा रहा है या फिर कर एक बीर रहा है आप उसी कंशार ठीक कर सकते हो इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं तो चली है मैंने चैस्ट को सन की और और यह पूछा है अवनीजके यह कहते हैं सर्फ कुछ फीडियो इंग्लिस में भी बनाई तो भाई हम इंडिया में रहते हैं ज्यादे तर हिंदी देखने वाले हैं इसलिए मैं हिंदी में वीडियो बनाता हूं और अगर मेरे सब्सक्राइबर कुछ ज्यादा हो जाएंगे इंगलीस जो इंगलीस में वीडियो चाहते होंगे मैं इंगलीस में भी वीडियो बना दू इसलिए मैं हिंदी में वीडियो बनाता हूं तो चलिए चलते हैं पर नेक्स कोशन की और और यह पूचा है पंकर सर्मने यह कहते हैं सर मुझे में इन्टिनेस का काम सीखना है कोई छीखाता हो तो बताओ तो भाई मैं आपको शला देता हूं आपको एडवाईज देता हूं क कि अगर आपको पैसे दे कर काम सीखनाएं तो मस सीख़िए बाइसट यह रहेगा बैट्र यह रहेगा कि आप किसी कंपनी मे में जॉइनिंग कीजिए फ्रेशर के रूप में कि आप मेंटिनैंस टिपार्टमेंट में जॉइनिग की यह बेसक को अपको सैलरी कम इंप आपको सेलली मिल जाएगी, आपके खाना खर्चा चल जाएगा, आप कम सेलली पर काम कीजिए, एक साल, दो साल, आप मैंटिनेंस का काम फुल सीख जाओगे, लेकिन पैसे दे के आप काम सीखोगे, वो ठीक नहीं रहेगा, आप कमपनी में जोइनिंग कीजिए, मैंटिनेंस में फ्रेसर के रूप में और फिर महाँ पर आप सारा काम सीख जाओगे, बैटर यह रहेगा, तो चलिए चलते हैं पर नेस्ट कोशन की और और यह पुछा है, पुछ पेंदर गुजर ने, यह कहते हैं, प्लास्टिक इजे और गैनिक मैट्रियल, एवरी प्लास्टिक इज कोशन किया था, उसका इनोंने एंशर दिया है, तो दोस्त यह थे कुछ आंसर, कोशन अंसर जो मैंने इस वीडियो में सोटलिस्क ए है, अगर आपका भी कोई कोशन है, कोई सवाल है, तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, अगली आने वाली वीडियो में शोट लिस्ट नहीं कर पाया उनसे मैं माफी मांगता हूँ अगली आने वाली वीडियो में कोशिश करूँगा कि आपके कोश्चन का अंसर भी मैं जरूर दूँ तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही हैपी दिवाली एक बार फिर अपने आसपास सवाई रखें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जाहिन वंदे मातरम